जय जिनेंद्र, जय भोलेनाथ दोस्तों। तीन बज के इक्यावन मिनट हुई है, मार्केट को बंद हुए सिर्फ इक्कीस मिनट हो गई है और आज आपने सारा मैजिक देख लिया, तो सभी के मुंह में तमाचा लगा दिया मार्केट ने आज। तो मैं आपको आज सुबह ही समझाया था what is the difference between mass and class. जैसा मास सोचती है वैसा क्लास नहीं सोचते हैं। मैं नहीं बोल रहा हूँ कि मैं अभी क्लास हो गया हूँ, लेकिन मैं क्लास की तरफ जा रहा हूँ, मास से मैं अलग हूँ। तो बाकी के जितने यूट्यूबर्स हैं वो उनको मैं मास की कैटेगरी में लेता हूँ, बिना पेंदे के लोटे की तरह, जहाँ जिधर दिख रहा है उधर पेंडुलम लुढ़क गए। थिंकिंग कुछ नहीं है, एनालिसिस कुछ नहीं है, ठीक है। तो उनमें कुछ एक अच्छे भी है, मैं नहीं बोला बहुत सारे, लेकिन तो आज मैंने आपको दिखा दिया कि क्या मैंने कल आपको वीडियो में तीन पच्चीस में भी बोला था कि जितना हो सके निफ्टी बाई करके जाओ। निफ्टी में पॉइंट सिक्सटी फाइव का आ गया पीसीआर, ये कल फाड़ के रखेगा, भले भले एक्सपायरी है, ठीक है। BANKNIFTY का ऑब्वियसली पीसीआर नया आ चुका था, नया आना था आज, इसीलिए प्रॉब्लम थी, ठीक है। फिर भी BANKNIFTY ने भी सुबह अच्छा खासा आउट परफॉर्म किया मार्केट को, बाद में वो सबड्यूड हुआ। तो आज आपने सब कुछ देखा। पहले तो आपने क्या देखा आज कि जो कल तीन साढ़े तीन के बाद वीडियो में बताया था किसके बारे में, लाल पैथ लैब दो हज़ार तेरह की क्लोजिंग थी कल फ्यूचर में, मैंने बोला था इसके लिए मैं बोल रहा हूँ कल फाड़ के रख देगा। तो आज सुबह क्या हुआ, पहला कैंडल नौ पंद्रह का एक मिनट वाला कैंडल में उन्नीस सौ पिचासी का लो बनाया और इक्कीस सौ बीस तक भागा आज, ठीक है। और बाद में मैंने ये भी आप लोग को वीडियो बना के डाल दिया, यहाँ एक बार प्रॉफिट बुक करो जिनके पास कॉल ऑप्शन है। फ्यूचर वाले मत डरो क्योंकि चालीस पचास रुपया गिरेगा तो आपके कॉल ऑप्शन की रेट घट जाती है, ठीक है। जब भी कोई चीज़ सौ डेढ़ सौ भागती है ना तो फिर वो थोड़ा नीचे आती है ताकि फिर से सांस रिगेन करे, ठीक है। ये उस कैटेगरी में था। दूसरा फिर ग्यारह बज के बयालीस मिनट में मैंने आपको एक पुट बोला था बाईस दो सौ का, फोर्टी नाइन रुपीज़ चल रहा था, सौ का टारगेट बोला था, शायद मेरे ख्याल में चालीस से पचास मिनट लगे होंगे उसको एक सौ चार का हाई बना दिया। उसके बाद आखिरी में मैंने आपको आज एक और बोला कि अब आप तेजी करिए, बाईस एक सौ का कॉल ले लीजिए, मैंने सत्ताईस में दिलाया, उस समय जब वीडियो बना रहा था बत्तीस तैंतीस चल रहा था। उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा वो फिफ्टी एट का हाई बनाया, सिक्सटी फाइव का टारगेट दिया, लेकिन सत्ताईस का माल फिफ्टी एट, एक दिन में दो बार, एक तो पहले पुट दिला के डबल और फिर कॉल दिला के डबल। ऐसा यूट्यूब के इतिहास में वीडियो बना के एक भी शख्स ने आज तक न किया न कर पाएगा। वीडियो बना के, वीडियो बना के आप टेलीग्राम ग्रुप में मेरा ये है वो है सब बोल सकते हो, लेकिन ऐसा किसी में ताकत नहीं। इसके लिए बहुत बड़ा जिगरा चाहिए पब्लिक के सामने वीडियो बना के बोलना।
चलिए दिखा भी देता हूँ। पहला आपका ग्यारह बयालीस पे ये वीडियो था, ये देखिए टाइम के साथ बता रहा हूँ, ठीक है। अब ये ग्यारह बयालीस में मैंने क्या क्या बोला आपको,
ये जो आपने स्क्रीनशॉट देखा है ना, ये सारे स्क्रीनशॉट हमारे स्टॉक्स ये जो आप ट्रेड शीट देख रहे हो ना, ये सारे ट्रेड हमारे लास्ट क्वार्टर।
अरे यार, इस हाँ तेरे स्क्रीनशॉट भैया आ जा आ जा, तो तू अंबानी जी को खरीद ले भाई स्क्रीनशॉट से।
जय जिनेंद्र, जय भोलेनाथ दोस्तों। ग्यारह बज के बयालीस मिनट हुई है, मार्केट बहुत ही ज़बरदस्त बुलिश हो गया है। यहाँ NIFTY और BANKNIFTY में आपका अगर कल का कुछ भी लिया हुआ है तो अभी का अभी प्रॉफिट बुक करिए। 289 फ्यूचर में चल रहा है, 290 फ्यूचर में, और BANKNIFTY चार सौ रुपये में चल रहा है। और यहाँ पे अगर आप थोड़ा स्मार्ट प्ले करना चाहते हो
देखो मैंने क्या बोला, 290 और 400 BANKNIFTY चल रहा था, 400 फ्यूचर में, ध्यान दीजिएगा, उधर प्रॉफिट बुक करने बोला हूँ।
तो बाईस दो सौ का आज वाला पुट ले लीजिए, बाईस दो सौ का आज वाला पुट। मैंने तो बाईस एक सौ का दिलाया, लेकिन वो काम नहीं कर रहा है, लेकिन दो सौ का ले सकते हो आज, आज वाला। देखते हैं बाईस दो सौ का क्या चल रहा है आज का। और मैंने जो कल पुट शॉर्ट करवाया था उसको अभी अभी कटवा दिया।
अब देखिए बाईस दो सौ का पुट मैंने कितने बजे कितना, ये देखिए लंबा टाइम नहीं वेस्ट करूंगा आपका।
क्या दिखा रहा है,
यहाँ देखिए,
बाईस एक सौ का, सॉरी बोल दिया यार, ये मैं बोला क्या हो गया ये पुट अभी 49 चल रहा है, आप लोग ले सकते हो।
ये देखिए,
ये सौ रुपये कम से कम जाना चाहिए आज, और स्टॉप लॉस जीरो, लेकिन ये पूरा रिस्की कॉल है, ठीक है।
आप सामने देख सकते हो 50 की रेट चल रही थी, 49 पे बोला था मैंने सबको, और 100 रुपया जा सकता है, स्टॉप लॉस जीरो। ऐसा आज की एक्सपायरी का तो ऐसा ही देना पड़ेगा आपको। अब आप देखो इस समय वीडियो को 2 मिनट 12 सेकंड हो चुके थे, यानी कि 11:44 हो चुके थे, तब 50 की रेट थी, ठीक है। आपको प्रूफ के साथ दिखाता हूँ। अब, अब हम लोग इसके, इसके इसमें जाते हैं, बाईस दो सौ के पुट में इसका चार्ट निकाल लेते हैं। 11:44 हो चुकी थी। यहाँ एक एक मिनट का चार्ट रहता है मेरा इसमें ऑप्शन का। ये ट्रेड स्मार्ट का सॉफ्टवेयर है, आप भी ले सकते हो। 7 रुपया पर लॉट लगता है और कितना, 20 रुपया पर ऑर्डर, नहीं 20 नहीं, 15 रुपया पर ऑर्डर, 7 रुपया पर लॉट। अगर ऑर्डर के हिसाब से चढ़ना है तो 15 रुपया ऐसा कुछ लगता है, ठीक। तो आप ये बाईस दो सौ का पुट है, ठीक है। 11:42 पे आपको वीडियो बनाया था, ठीक है। तो यहाँ देखिए 11, यहाँ टाइम भी है 11:42, तो आप उस समय की रेट भी देख लो, 50 रुपया, ये 11:45, फिफ्टी, फिफ्टी वन, फोर्टी एट का लो दिख रहा है आपको ऊपर, ऊपर चेक कर लीजिए 48 का लो। उस समय ग्यारह चौवालीस हुई थी और ये वीडियो ग्यारह चौवालीस पे आपको ख़त्म हुआ था। ये रहा, ये रहा 48 का लो दिख रहा है आपको यहीं पे स्क्रीन में। अब इसको 100 जाने में कितना टाइम लगा, ये रहा 104 का हाई, एक बज के सैंतालीस मिनट पे 104 का हाई आप देख सकते हो, यहाँ देखना हाई और टाइम नीचे एक बज के सैंतालीस मिनट की कैंडल में, एक एक मिनट की कैंडल है ये। ग्यारह चौवालीस को वीडियो ख़त्म हुआ, पचास रुपया में दिलवाया, फोर्टी नाइन या पचास, फोर्टी एट का लो बना था उस समय उस पीरियड में सौ रुपये। अब, अब आप देखो ग्यारह चौवालीस के बाद और नीचे नहीं गया क्या? तो गया ना भाई, आपको और नीचे मिला, ट्वेंटी सेवन भी गया, कितना गया, इसलिए मैंने स्टॉप लॉस जीरो बोला। ट्वेंटी सेवन भी गया, कितनी बजे, बारह उनतीस पे, लेकिन पचास वाला माल सौ जाके दिखाया, बाद में तो और गया। ये देखिए एक सौ पाँच अस्सी का नया हाई भी बनाया। ये एक पहला काम ये पूरा हुआ, ठीक है। अब आ जाता है दूसरे वीडियो पे। एक तो ये पुट दिला के काम किया, एक ही दिन में आप देखिए क्या चमत्कार है। अब आप लोग बोलते हो, आप लोग को साला बारह हज़ार आठ हज़ार साल का महंगा लग जाता है, और जो साले एस्ट्रोलॉजर लोग आपको दस दस हज़ार रुपये महीना चार्ज करते हैं, चोर उचक्के कुछ नहीं जानते साले। उसको बोलो ना तू इतना जानकार है, तू खुद ट्रेडिंग कर ले साले, या फिर वीडियो में डालना अभी बढ़ेगा अभी गिरेगा, डाल के दिखा साले। ये बना रहे। अब उसके बाद मैंने आपको लास्ट में आज ये दो सोलह पे एक वीडियो बना के बोला कि मैं यहाँ
एक आठ साल की बच्ची के साथ तीन चार मर्दों ने ज़बरदस्ती की। उसकी हालत इतनी।
जय जिनेंद्र, जय भोलेनाथ। दोस्तों दो बज के पंद्रह मिनट मैंने सारे शॉर्ट कटवा दिए हैं और अभी अभी मैंने बाईस एक सौ का कॉल बाई करवाया है ट्वेंटी सेवन रुपीज़ में। आपको दिखा देता हूँ क्या रेट चल रही है। और मेरा टारगेट है सिक्सटी प्लस का, बाईस एक सौ का कॉल, कॉल कॉल कॉल, ये रहा बाईस एक सौ, ट्वेंटी सेवन रुपीज़ में बाई करवाया।
ट्वेंटी सेवन में बाई करवाया था मेरे क्लाइंट ने।
अभी थर्टी थ्री आ गया, सिक्सटी फाइव का टारगेट है मेरा, सिक्सटी फाइव के करीब।
चलिए अब ये, ये आपको दो बज के सोलह मिनट के आसपास का है, तो ये सिक्सटी फाइव तो नहीं गया लेकिन फिफ्टी एट गया। इसका भी हम लोग चेक कर लेते हैं, इसको तो बंद करता हूँ। बाईस एक सौ का कॉल देखिए दो पंद्रह पे दिला के डबल करा देना, पहले ग्यारह बयालीस पे दिला के डबल कराया एक सैंतालीस पे, फिर दो पंद्रह पे कॉल दिला के उसको भी डबल करा देना, सत्ताईस का अट्ठावन गया, पैंसठ नहीं गया, मैं झूठ नहीं बोलूँगा, पैंसठ तो नहीं गया लेकिन अट्ठावन गया, बड़ी बात होती है। कहाँ गया बाईस एक सौ का कॉल, ये रहा आज का चौदह मार्च है, ठीक है। अब इसका चार्ट खोल देता हूँ, ये रहा, ठीक है। हमने दो सोलह पे तो वीडियो ही ख़त्म किया, तो दो सोलह की रेट भी दिखा देता हूँ। दो सोलह, सोलह तो यहाँ पे, ये रहा दो सोलह। आप ऊपर देख लेना, इसको थोड़ा इधर ले आता हूँ ताकि ये ऊपर के रेट्स भी आपको दिखे। ये रही दो, ये तो दो दस है। अच्छा दो दस की रेट देख लो भाई, मैंने ग्रुप में दिया तो चौबीस का लो दिख रहा है आपको उसमें, और अट्ठाईस की क्लोजिंग दिख रही है। दो दस वाली सिंगल एक मिनट के कैंडल। चलिए दो सोलह ही देख लेते हैं। ये दो पंद्रह का जब वीडियो स्टार्ट हुआ, छब्बीस का लो दिख रहा है उसमें एक मिनट की कैंडल में। आप, आप देखो दो सोलह से इसको अट्ठावन जाने में कितना टाइम लगा, ये अट्ठावन का है। दो चौबीस में अट्ठावन चला गया, दो चौबीस में। वीडियो दो सोलह को पब्लिश हुआ होगा आपके पास। चलो यहाँ आप नहीं मानते हो, चलो आप बोलो मुझे वीडियो देखने में लेट हो गई, तो वापस से लो कितना बनाया देखिए, इक्कीस रुपए का लो बना दो चौवन पे। कितना? इक्कीस रुपए का लो बना दो चौवन पे। फिर भी इसकी ताकत देखिए कहाँ पहुंचा दिया, फिफ्टी थ्री बना दिया तीन दो पे, तीन बज के दो मिनट, सिर्फ सात मिनट लिया इक्कीस से बावन आने में। जब आपका डायरेक्शन सही हो तो इक्कीस की चीज़ भी बावन सिर्फ पाँच मिनट में होती है। आखिरी तक ये हिम्मत रखा, और आखिरी ट्रेड भी कितने में हुआ, आखिरी ट्रेड भी फोर्टी सेवन पे हो रहा है, वो आपको दिखा भी देता हूँ। ये रहा आखिरी ट्रेड का, ये आखिरी लास्ट तीन तीस का फोर्टी सेवन पे, ठीक है, फोर्टी सिक्स पॉइंट सेवेंटी। ये रहा, इसमें सबूत देख लीजिए, फोर्टी सिक्स पॉइंट सेवेंटी। तो दिस इज रियल टैलेंट. हालांकि अब क्लास में ये सब चीज़ें सीखना चाहते हो और सोचो छः हज़ार देने के लिए आप लोग वेट कर रहे थे, अगर मेरी ज़माने में ऐसा कोई सिखाने वाला जिसको इतनी नॉलेज होती तो छः लाख देने में भी मैं सेकंड नहीं लगाता उसको। बाहर में जाओ। अब आया था मार्केट का व्यू, जो अपना असली काम है। BANKNIFTY आज थोड़ा सबड्यूड रहा, आज ट्वेंटी ई एम ए के नीचे भी क्लोज हुआ, लेकिन फिफ्टी ई एम ए को टेस्ट करके फिफ्टी ई एम ए को सेव कर लिया, जैसे कल निफ्टी ने किया था, फिफ्टी ई एम ए को सेव कर लिया था टेस्ट करके। तो हो सकता है कल की उछाल BANKNIFTY मारे, जैसा आज निफ्टी ने मारा वैसी वाली उछाल कल BANKNIFTY मारे, या कल बड़ी गिरावट भी दे सकता है।
क्योंकि आज पहली बार ट्वेंटी ई एम ए के नीचे बंद हुआ है। क्योंकि कल बैंक निफ्टी ने दो कैंडल के एक साथ किया, तो कल आप लोग को सिखाया था मैंने निफ्टी के बारे में, क्या सिखाया था बोलिए बोलिए। पहले निफ्टी की बात कर लेते हैं, फिर बैंक निफ्टी की करेंगे। क्या सिखाया था आपको? सिखाया था कि नहीं एक लॉजिक, एक ही कैंडल अगर दोनों चीज़ को तोड़ दे एक साथ तो अक्सर ऐसी कैंडल बनती है। ये देख लीजिए पॉजिटिव, ये पहले का प्रूफ दिखा देता हूँ, ये रहा, इसने दोनों एक साथ ऐसी ही बनी, आज भी ऐसी ही बनी। अब तेजी आ जाएगी निफ्टी में, देख लीजिए। ये प्रूफ के साथ आपको सिखाया था। ये कौन से यूट्यूबर आपको ऐसा सिखाते हैं मुझे दिखा दीजिए। कितने आपको यूट्यूबर आपको ये चीज़ें सिखाते हैं ये मुझे बताइएगा ज़रूर। इस लेवल की चीज़ें, ये इसने दोनों एक साथ तोड़ा, जबकि टेन ऊपर था ट्वेंटी नीचे था, तो अगले दिन इसमें भी नया लो बन के ऊपर आया। आज आपको नया लो नहीं बना, ऑलमोस्ट सेम बना, आइडेंटिकल लो बना के ऊपर आ गया। ठीक है, ये निफ्टी में हुआ। ये मैंने कल आपको स्टोरी बताई थी, अगर आपने वीडियो देखा, याद नहीं रहता ना, खाया पिया, पचास लोगों के वीडियो देखते हो साला, तो इंसान तुम घंटा जीतोगे मार्केट में। अब आज की क्लोजिंग कहाँ आई है? 146। इस क्लोजिंग के बावजूद इसने 20 ईएमए के नीचे ही क्लोज किया। आज दिन में हाई बनाया था 204 का, लेकिन 20 ईएमए के नीचे क्लोजिंग आई है, यानी कि कल एक और वीकनेस के चांसेस है। सॉरी, अभी 50 ईएमए निफ्टी में टेस्ट भी नहीं हुआ, इक्कीस आठ सौ इक्यावन का है, अभी तक नहीं हुआ। कल 20 टेन के नीचे बंद किया और एक साथ ये हुआ। बैंक निफ्टी ने आज 50 ईएमए टेस्ट कर लिया, हो सकता है कल निफ्टी भी इसको टेस्ट करके फिर भागे। बट ये जो कैंडल बनती है इसको बोलते हैं बुलिश काउंटर कैंडल, जो इसके पाँव के आसपास बनती है और ग्रीन क्लोजिंग आती है। दूसरा, इसने आज एक बढ़िया सिग्नल क्या दिया है, हायर लो बनाया आज। कल का लो था 905, आज का लो बनाया 917। ये कहीं ना कहीं एक बड़ी तेजी का सिग्नल दे रहा है। अगर कल 900 नहीं टूटता है तो निफ्टी शायद 23,000 भी 28 मार्च तक आ जाएगा। अग, इस स्टेटमेंट को नोट कर लीजिए, बाईस आठ सौ, सॉरी बाईस आठ सौ आ जाएगा अगर कल, अगर कल इक्कीस नौ सौ नहीं टूटता है। इक्कीस नौ सौ राउंड फिगर क्यों बोल रहा हूँ? क्योंकि कल का लो था इक्कीस नौ सौ पाँच और आज का लो था इक्कीस नौ सौ सत्रह। आज हायर लो बनाया, ये आज हायर लो था कल से। लेकिन अब हम ये देखना कि अगर इक्कीस नौ सौ इंट्राडे में कल टूटता है तो कल फिर हम एक बार इक्कीस आठ सौ तीस तक जाएंगे ही जाएंगे। अगर कल नहीं टूटता है तो यहाँ से बाईस आठ सौ की तैयारी करिए मार्च महीने में। पहला टारगेट ऑल टाइम हाई का 526 टूटेगा, सेकेंड टारगेट बाईस आठ सौ, पहला टारगेट 526, ठीक है। आज बाईस दो सौ का हाई बना दिया। तो ये हो गया निफ्टी का विचार। मगर दोनों ने ट्वेंटी ई एम ए के नीचे ही क्लोज किया आज, दोनों ने। मगर आज एक ग्रीन कैंडल से निफ्टी ने क्लोज किया। अब निफ्टी में क्यों मुझे तेजी लग रही है कल, उसका कारण समझा देता हूं आपको। इस निफ्टी का कल का पीसीआर पॉइंट सिक्सटी फाइव आ गया था, वो पीसीआर आज बढ़ के पॉजिटिव जोन में चला गया। आज शुरुआत में ये पॉइंट सेवेंटी ही था, पॉइंट सिक्सटी फाइव था आज की शुरुआत में, ओके पॉइंट नाइन्टी फाइव आ गया। अभी पॉजिटिव जोन में एक बार ये वन पॉइंट टू आया था, तब ये दो सौ चला गया था। तो ये अभी भी वन के नीचे है, मतलब स्ट्रांग नहीं हुआ, स्ट्रांग नहीं हुआ। जब तक वन को क्रॉस नहीं करेगा तब तक स्ट्रांग नहीं हुआ। निफ्टी की बात कर रहा हूँ, ठीक है। पॉइंट नाइन्टी फाइव पहुंचा दिया, अब ओवरसोल्ड तो नहीं है, कल ओवरसोल्ड था पॉइंट नाइन्टी फाइव। तो कल एक तेजी वाला दिन निफ्टी में होने के चांसेस ज़्यादा है कंपेयर टू BANKNIFTY। क्यों? BANKNIFTY का जो पीसीआर है वो भी कुछ पॉइंट नाइन्टी के आसपास आ गया, पॉइंट एटी फाइव है, ये पॉइंट एटी नाइन से एटी फाइव ये घटा है। याद रखिएगा ये जो वन होता है ना, one, one is a neutral zone, above one positive zone PCR में, बिलो वन निगेटिव जोन। लेकिन zero point six zero highly oversold, one point seven zero highly overbought, ठीक है। तो निफ्टी जीरो पॉइंट सिक्स फाइव कल था, हाईली ओवरसोल्ड के नज़दीक था, सिक्सटी का मैंने बोला था आपको। ये आज जीरो पॉइंट नाइन्टी फाइव आ गया, मतलब न्यूट्रल जोन के तो आसपास आ गया, वन के आसपास। मगर पॉजिटिव होने के लिए इसको वन क्रॉस करना। ड्यूरिंग द डे ये वन पॉइंट वन फोर मैंने देखा था, तो मुझे नहीं पता था कि इतना नीचे लास्ट में कर देगा।
ये मुझे कहीं ना कहीं लगता है ये 170 तक जाएगा और ये तेईस हज़ार ही दिखाएगा, ऐसा लगता है। लेकिन कल का दिन थोड़ा इंपॉर्टेंट है क्योंकि कल फ्राइडे है, सरप्राइज गिरावट भी कल आ सकती है क्योंकि हम इक्कीस आठ सौ तीस को आज टेस्ट नहीं किए। तो मुझे एक हिंट ऐसी लग रही है कि कल एक सरप्राइज गिरावट का दिन हो सकता है तेजी के बजाय। क्यों? क्योंकि फ्राइडे को एक सरप्राइज मिलती है, प्लस आप देखो दोनों ने 20 EMA के नीचे क्लोज किया है। भले ही निफ्टी ने आज रीगेन किया था इंट्राडे में क्योंकि 200 का हाई बनाया था आज, लेकिन क्लोज करते वक्त बिलो 20 EMA Nifty close हुआ in spite of a white candle. देखिए 20 EMA की वैल्यू आज है बाईस एक सौ चौहत्तर, टेन की है बाईस दो सौ। स्ट्रक्चर अभी भी सॉलिड है, स्ट्रक्चर में कोई कमी नहीं है, स्ट्रक्चर में कोई कमी नहीं है दोस्तों। ये टेन ई एम है, ये ट्वेंटी ई एम है। आज चाहता तो दोनों के इसके ऊपर क्लोज कर सकता, कल दोनों को खोया, लेकिन आज एक ही चीज़ अच्छी हुई है कि हायर लो बना के इसके नज़दीक ला दिया। तो कल रीसेलिंग चालू हो सकती है क्योंकि एक चीज़ इसमें और नहीं हुई है जो मुझे चाहिए थी। ये जो कल की गिरावट की कैंडल है उसका 50% टूटा नहीं है क्लोजिंग बेसिस। ये कल की कैंडल इतनी बड़ी है, इसका 50% के ऊपर क्रॉस करके क्लोज कर देता तो मैं बोलता आज भर भर के बाइंग करके जाओ। तो हो सकता है कल एक डेडली खराब डे हो निफ्टी और BankNIFTY. लेकिन ये सुन लीजिएगा, कल का खराब डे आपके लिए एक गोल्डन डे हो, हो सकता है अगर कल आप उस गिरावट में जबरदस्त नेक्स्ट वीक के कॉल बाई कर लो। मैंने क्या बोला, कल का जो खराब डे होगा वो आपके लिए एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी साबित हो सकता है, सुन लीजिए, ठीक है। अगर हुआ और नहीं हुआ तो कल ये 50% को क्रॉस कर देगा, बाईस दो सौ इसका 50% होता है और बाईस दो सौ के नीचे हाई हाई बना के ये नीचे ही क्लोज हो गया। ये एक निगेटिव पॉइंट है। दूसरा निगेटिव पॉइंट क्या है, पीसीआर को 1 के ऊपर ले जा नहीं पाया, 0.65 था ड्यूरिंग the day, 1.14 का हाई बनाया था, वो मैंने देखा था, यहाँ आपको दिखेगा नहीं, ठीक है। क्लोज 0.95 पे, ये 1 पे हो जाता तो मैं बोलता कल ऐसी तेजी आएगी कि आप सोच भी नहीं सकते। लेकिन ये कहीं ना कहीं मुझे दिखा रहा है कल एक और मंदी का राउंड हो सकता है इसमें। BankNIFTY इसका पीसीआर भी पॉइंट एटी फाइव आ गया, पॉइंट एटी नाइन था, ये घटा है। मगर इसमें एक ही चीज़ अच्छी बनी है आज की, कैंडल जो बनी है वो लॉन्ग लेग डोजी बनी है और इसने 50 EMA को टेस्ट करके 50 EMA के ऊपर बंद कर दिया। मतलब ये बता रहा है कहीं ना कहीं मेरी करेक्शन खत्म हो गई। इसके दो कारण दिख रहे हैं मुझे इसकी करेक्शन खत्म होने के। एक तो देखिए यहाँ से एक, एक ड्रॉ करिए आप, तो ये लगभग यहाँ पे एक बड़ा सपोर्ट है 46,500। मैंने आज सुबह के वीडियो में क्या बोला आपको कि 46,950 के नीचे क्लोज करे तो खराब है, लेकिन दिन में आज 46,500 भी गिर सकता है, ये भी बोला था सुबह के वीडियो, वैसा ही हुआ। अब ये बिल्कुल एक सपोर्ट के पास है। अब आप इसको लिख लीजिए 46,500 के नीचे जब तक क्लोज नहीं करता है तब तक बुलिश है BANKNIFTY। ये सपोर्ट लाइन आपको समझ में आ गई। 46,500 के नीचे जब तक क्लोज नहीं करेगा तब तक ये बाई ऑन डिप्स है। और इसका टारगेट आएगा, पहला टारगेट आएगा इसका 48,600, दूसरा टारगेट आएगा 49,000, इसी महीने की बात कर रहा हूँ। तीसरा आएगा 49,400, चौथा आएगा 50,000। चारों टारगेट भी पॉसिबल है, बस इसके नीचे कल क्लोजिंग नहीं आनी चाहिए। क्यों ये इंपॉर्टेंट है? क्योंकि इसका 50 EMA भी 46,604 है, जिसको आज इसने छू दिया, जिसको आज इसने छू दिया, क्योंकि आज का लो है 46,565। तो लगभग ये 500 का लेवल जो था इसके करीब सपोर्ट ले लिया है और ये एक डोजी बना दिया। 46,825 की ओपनिंग थी, 46,789 की, तो लॉन्ग लेग डोजी बन गया। तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि निफ्टी, निफ, BANKNIFTY कल सरप्राइज रैली ऊपर की भी दे सकता है। तो कल का दिन थोड़ा कंफ्यूज है क्योंकि दोनों के दोनों 20 EMA के नीचे बंद हुए हैं, मगर दोनों का स्ट्रक्चर अभी भी सॉलिड है। देखिए इसमें भी 10 EMA अभी भी ऊपर है, 20 से 20 वाला 50 से ऊपर है। इसका मतलब या तो कल अगर मंदी आती तो भी आपको बाई करना है, कल तेजी आती तो भी बाई करना है। That's my result for the day. जय जिनेंद्र, जय भोलेनाथ।